क्रांड कार्डन जिनकी नेट वर्ट तीन हजार मिलन डॉलर की है अपनी किताब टेनेक्स रूल में कहते हैं कि सफलता किसी एक इंसान के लिए नहीं है बलकि सफलता सभी लोगों की जिम्मेदारी है क्योंकि आपकी फेलियर से किसी का भला नहीं होता मगर आपकी सफलता से सभी का भला होता है अगर आप सफल हो तो आप दूसरों की मदद कर सकते हो अपने दोस्तों को इंस्पायर कर सकते हो अपनी आर्थिक हालत को सुधार सकते हो इसलिए सफल होना आपकी जिम्मेदारी है सफलता क्या है सफलता सिर्फ पैसे कमाना नहीं है सफलता का असली मतलब अपने हर वो गोल को अचीव करना जो आपके लिए जरूरी है उसे पाना ही सक्सेस है सायद आपके मन में ये सवाल है अगर सक्सेस जिम्मेदारी है तो कुछ लोग ही इसे क्यों पाते हैं क्रांड कार्डन कहते हैं अधिकतर लोगों के फेल होने का कारण उनकी एक्सपेटेशन है लोगों को पता ही नहीं होता कि रास्ते में रुकावट आने वाली है जब अपनी एक्सपेटेशन से ज़्यादा मुश्किले आती है वे लोग हार मान लेते हैं और ठक के बैट जाते हैं और फिर कभी दोबारा कोशिस नहीं करते हैं इसलिए ही अधिकतर लोग फेल हो जाते हैं तो कुछ भी अचीव कैसे करें टेनेक्स रूल के हिसाब से अगर आपको कुछ भी अचीव करने के लिए उसके रास्तों का पता है कि कितनी रुकावट आने वाली है तो उसे दस गुना बढ़ा दे और आज से ही उसे पाने के लिए दस गुना एफट लगाए इससे आपके अंदर पेसेंस बरेगा और यदि आपने जितना सोचा है उससे अधिक मुश्किल भी आएगी अब उसे लरलिंग और आप कभी हतास नहीं होंग जैसे कि मान लिजिए आपका गोल है एक साल में दस हजार किक्स की प्रैक्टिस करने का तो टेनेक्स रूल के हिसाब से आप अपने गोल को दस गुना बढ़ा दे एक साल में दस हर किक्स नहीं बलकि एक साल में एक लाख किक्स की प्रैक्टिस करे यदि आपका गोल छोटा होगा और आपने जितना सोचा होगा उससे अधिक महनत लगेगा तो आप अपने गोल को और छोटा करने लगेंगे इससे वो गोल कभी अचीब नहीं होगा और यदि आप अपने गोल को दस गुना बढ़ा देंगे तो आपके अंदर वो हिम्मत आ जाएगी जिससे आपने जो पहले गोल सिट किया था उससे आप आसानी से अचीब कर लेंगे और यदि उससे अचीब करने के लिए आपको काम एफट लगता है तो आप अपने आपको भाग गिसाली मानिया आप अपने गोल के छोटे छोटे अचीबमेंट पे अपनी तारीफ करे और उसका आनन्द उठाए इससे आपका होंसला बरेगा और आपको भी हार नहीं मानेंगे नहीं तो आप कुछ दिन बाद ठक के बैठ जाएंगे